जी तरावी से मुतालिक सवाल था यहां तो हमारे यहां 20 रिकात तरावी होती है और 14 दिन में हो जाता है complete तो हम लोग उसमें 8 रिकात अगर पढ़ सकते हैं या अपना पढ़े निवाज खुछ से इंफ्राद देखे अली भाई पहले तो आप ये कोशिस कीजिए कि अपने आ आप तरावी की नमाज ये नफिल मुकयद है तादाद के साथ बदी हुई है जब उतनी तादाद में आप पढ़ेंगे तब आपको सुन्नत का सवा मिलेगा तो आप आठ रिकात वाली मस्जिद को तलाश कीजिए पहले तो ये कोशिस कीजिए अब फर्ज कीजिए आपके आस पास में ऐसी कोई मस्जिद नहीं है जितनी मस्जिदें हैं सब में 20 रकात तरावी होती है तो आप किसी मस्जिद में 20 रकात वाली मस्जिद में आप तरावी की नमाज पढ़ ले आप ये करें कि जब 8 रकात इमाम खतम कर ले तो आप जो है 8 रकात के बाद आपकी तरा से शामिल हो जाएं, दो रकात उसके साथ पढ़ें, फिर दो रकात से सलाम फेरने के बाद एक रकात आप अलग हो करके पढ़ सकते हैं, इस तरहे आपकी तीन रकात वित्र हो गई, एक तरीका ये है, दूसरा तरीका ये है कि आठ रकात पढ़ करके आप अलग हो जाएं, आप मस्जिद ही के अंदर या घर में जाकर के या रात के बाद में किसी और हिस्से में आप वित्र की नमाज पढ़ लें लेकिन आप आठ रकात तरावी ही पढ़ें शेख खर्शन यहां पर एक अतराज ये किया जा सकता है जिसको मैं जिकर करके उसका जवाब भी बता दूँ औरना कई लोगों के जहन में ये इशकाल आएगा अभी इस सवाल से पहले एक सवाल के जवाब में मैंने ये अरस किया कि हम को इमाम के साथ उस वक्ट तक नमाज पढ़नी एग जब तक इमाम नमास खत्म ना कर ले तब हमको वो जो है वो फजिलक मिलेगी कि कौतिबा लगों कयाम लई ले कि पूरे रात का कयाम उसके लिए उस वक्त लिखा जाएगा जब इमाम के साथ हम मुकमल नमाज पढ़ेंगे अब यहाँ पे तो मैंने अभी कहा कि भाई आट रकात पढ़के आप अलग हो जाएए इमाम को छोड़ दीजिए तो फिर आपके लिए क्या पूरी रात का क्याम लिखा जाएगा कि नहीं क्यूंकि इमाम को तो आपने दर्मयान में छोड़ दिया यह कोई इशकाल डाल सकता है इसका जवाब यह है कि अगर इमाम सुन्नत के मताबिक तादाद पर रहा है तरावी की तब तो आप मुकमल उसके साथ पढ़ें दर्मयान में अगर आप छोड़ रहे हैं तो आपको फजीलत नह इसी सबब की बुनियाद पर इमाम का साथ छोड़ना यह जायर है इसकी मिसाले भी मौजूथ है कि किसी सबब की वजcidos से मुकतदी ने इमाम का साथ छोड़ दिया मैं उसकी मिसाल आपको जेता हूँ एक सहाबी थे वो नमाज पर रहे थे मामूम थे मुकतदी थे अमाम ने بہت لمبی قیرت کی غالباً وہ معاذ بن جبل تھے امام کی حیثیت سے تو جب بہت لمبی قیرت انہوں نے کیا وہ صحابی کسان تھے دن بھر کام کرتے تھے تھکے ہوئے رہتے تھے جب وہ لمبی قیرت کرنے لگے تو درمیان میں وہ چھوڑ کے چلے گئے اپنی نماز جا کے الگ پڑھا انہوں نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں شکایت کیا کہ یہ لمبی لمبی नमाज पढ़ाते हैं और हम ठके हुए होते हैं तो अल्लाह के नभी सलसलेंगे ने सरजनिश की मौाजब ने जबल की कहा क्या तुम लोगों को फितने में डालना चाहते हो और वो जो सहाबी निकल गए थे जमाद छोड़ करके उनकी कोई सरजनिश नहीं की भाई उनकी सरजनिश क्यों नहीं की क्योंकि उनके पास सबब था निकलने के लिए नमाज से तो अगर आपके पास सबब है निकलने के लिए तो आप दरम्यान में इमाम का साथ छोड़ सकते हैं अब इमाम जब सुन्मत की मुखालफत कर रहा है तादाद में तो आप दरम्यान में उसको छोड़ दीजिए इन्शालला वो अजर आप के लिए लिए लिखा जाएगा इन्शालला स्पीड भी बहुत ज्यादा रहता है यहाँ पर करत का यह भी मसला है यह अलग मसला है इस पर हम अभी आये नहीं है यह अलग मसला है 20 रकात तरावी का ऐसी स्पीड में पढ़ते हैं कि ना तो कुरान के कलिमात और उसके हुरूफ और उसके मखारिज को उनका हक दिया जाता है कई सारी मस्जिदों में तो कुरान पढ़ने को नौस बिल्ला खिलवार बना दिया जाता है ऐसे लग रहा है जैसे कोई रेस हो रहा जबकि अल्ला के नभी स्वल्ण लबी नमाज पढ़ते थे जो है सहाब एकराम का भी यह तरीका था कि क्याम लेल वो लंबी लंबी करते थे तो उन सारी सुनतों पर उन सारी सुनतों को छोड़ दिया जाता है पकत इसलिए कि 20 रकाट पड़नी है तो ये तरीका भी गलत है